नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं राज। फाइनली आप लोग के लिए एक अच्छी अपडेट, एक अच्छी खबर लेकर आए हैं। अगर आपने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के तहत एकेडमिक ईयर बाईस तेईस या फिर तेईस चौबीस के रिगार्डिंग आपने फॉर्म को अपना फाइनल सबमिट कर दिया था और आप फिजिकल कमिटी स्टेटस क्या वेरिफिकेशन पेंडिंग बता रहा था, तो आप लोग के लिए गुड न्यूज़ है कि उसका वेरिफिकेशन जो है अब शुरू हो चुका है। कहीं ना कहीं आप लोग का ये जो है बार बार कमेंट और बार बार क्वेश्चन आ रहा था हमारे पास कि जो है फिजिकल वेरिफिकेशन कब तक कंप्लीट होगा, फिजिकल कमेटी वेरिफिकेशन जो है पेंडिंग बता रहा है, वो कब तक वेरीफाई हो जाएगा। उसी के रिगार्डिंग हम इस वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि बहुत लोगों का होना शुरू हो चुका है। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो जानने के लिए। या फिर अब आइए जानते हैं कैसे आप अपना जो है, अगर आपका अभी भी फिजिकल कमिटी वेरिफिकेशन पेंडिंग बता रहा है तो कैसे आप इसको वेरीफाई करवा पाएंगे, हम संपूर्ण जानकारी देंगे। अगर आप ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कीजिएगा। और हाँ, वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ इसको एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि पोस्ट मैट्रिक के रिगार्डिंग हम बहुत सारा अपडेट लेकर आया करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस तरह ऐसा अपडेट मिलता रहे तो प्लीज़ आप जाके हमारे व्हाट्सअप चैनल और हमारे Teligram Group से सबसे सबसे पहले जाके जुड़ जाइए। वहाँ हम सबसे सब छोटा बड़ा सारा अपडेट सबसे पहले वहाँ करते रहते हैं। हमारे जब चैनल पर आइएगा देखने को मिलता है, यहाँ पे मैंने कल ही एक वीडियो डाला है कि ध्यान दें, Bihar post matric scholarship new update physical verification defective होना शुरू, यानी बहुत ऐसे छात्र छात्राएं हैं जिनका कि डिफेक्टिव होना शुरू हो चुका है। हालांकि क्या कैसे इस वीडियो में हमने हर एक जानकारी प्रोवाइड कर दी है, इस पर क्लिक कर कर आप जाके देख लीजिएगा कि ये वाला में हमने क्या बताया है, क्योंकि आपको मैंने स्टार्टिंग में ही यानी कि 2023 के दिसंबर माह में बताया था कि फिजिकल कमेटी वेरिफिकेशन जो है जनवरी में स्टार्ट हो जाएगा। मैंने ऐसा इसलिए बताया था क्योंकि आप लोग को मैं बता दूं कि इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक इसकी अंतिम तिथि रखी गई थी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने की बिहार पोस्ट मैट्रिक की। उसके बाद ही जो है हर एक इंस्टीट्यूट, हर एक कॉलेज में जो है इंस्टीट्यूट लेवल का वेरिफिकेशन होना शुरू हो चुका था। तो सभी का यही मानना था कि आखिर फिजिकल कमेटी वेरिफिकेशन कब शुरू किया जाएगा। सिंपल तौर पर जब देखा जाए तो देखिए हमारे सामने एक छात्र का जो है खुला हुआ है, मैंने कल इसी के ऊपर वीडियो बनाया था। इनका भी यही कहना था कि हमारा इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन बहुत पहले ही, जैसे मैंने फॉर्म को फाइनल सबमिट किया उसके बाद मैंने कॉलेज में जाके अपने जो है नोडल ऑफिसर से मिला और उनको देखकर अपने फॉर्म को वेरीफाई करवा लिया था इंस्टीट्यूट लेवल से। लेकिन उनका हर बार कमेंट ये भी था कि जो है फिजिकल कमेटी का जो है स्टेटस वो पेंडिंग बता रहा है, वो कब तक वेरीफाई होगा। जैसे ही उनका कल जो है फिजिकल कमेटी के रिगार्डिंग कुछ नोटिस आया, उन्होंने सबसे पहले हमें कांटेक्ट किया, तो उसके रिगार्डिंग हमने ऑलरेडी इस चैनल पर वीडियो बना रखा है, इसको आप देख लीजिएगा फिजिकल वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग। अब देखिए फिजिकल कमेटी वेरिफिकेशन जो है वो कॉलेज के द्वारा ही किया जाता है, लेकिन ये जो है कॉलेज के लोग नहीं बल्कि जो है आपके डिस्ट्रिक्ट के लोग, यानी कि डिस्ट्रिक्ट से एक टीम गठित होती है दो चार लोगों का, वो आती है आपके कॉलेज आपके इंस्टीट्यूट और उसको आकर वेरीफाई करती है। वो उसी फॉर्म को वेरीफाई करेगा जिस फॉर्म को इंस्टीट्यूट यानी कॉलेज, यानी जो भी आपका कॉलेज है, कॉलेज अगर आपके फॉर्म को वेरीफाई कर दिया है, कोई इस प्रकार से अप्रूव दे दिया है, वैसे ही फॉर्म को फिजिकल कमेटी टीम आएगी और उसको वेरीफाई करेगी जांच पड़ताल करेगी। अब रही बात कि कल जो इस छात्रों का जो यहाँ पे देख सकते हैं ये डिफेक्टिव हो गया था, ये एकेडमिक ईयर बाईस तेईस वालों का है। मैं बता दूं कि इनका जो है कल फॉर्म जो है डिफेक्टिव कर दिया गया था। हालांकि मैंने इसको फिर सही करके इसको मैंने फिर से अप्रूवल के लिए भेज दिया है। मैं आपको मैं बता दूं, देखिए मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ पे जब एप्लीकेशन मोमेंट पे आइएगा, इस पर जब क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इस प्रकार का आ जाएगा जहाँ पे स्टूडेंट एप्लीकेशन मूवमेंट लिखा हुआ है, यानी कहाँ से आवेदन कहाँ गया, कैसे गया। तो यहाँ पे आप अपनी एप्लीकेशन आईडी डालकर सर्च कर कर देख लेंगे। अब रही बात कि हमारा जो है कल इस लड़के का फॉर्म जो है फिजिकल कमेटी स्टेटस से जो है डिफेक्टिव हो गया था, लेकिन हम इसको आपको बता दूं कि यहाँ तो अभी भी पेंडिंग बता रहा है। तो मैंने बताया ही आपको, आप हमारे चैनल पर आइए देखिए कल जो है, अब देखिए डिफेक्टिव तभी होगा जब कोई टीम आपके कॉलेज में आकर विजिट करेगी, आपके आवेदन को देखेगी, कुछ गलती पाया जाता है तभी आपके फॉर्म को डिफेक्टिव या फिर रिजेक्ट किया जाता है। अगर आपका फॉर्म को डिफेक्टिव या रिजेक्ट किया जाता है तो फिर भी आप अपने फॉर्म को सुधार कर सकते हैं, जैसा कि हमने कल इसके रिगार्डिंग कर दिया है। तो रही बात, अब आप लोग का क्वेश्चन ये है कि हम लोग का तो अभी तक हुआ ही नहीं है, क्योंकि कल बहुत लोग का क्वेश्चन आ रहा था कि हमारे कॉलेज में अभी भी पेंडिंग बता रहा है, हमारा एप्लीकेशन अभी भी पेंडिंग है, हमारे कॉलेज में कोई भी तरह का टीम नहीं आई है। तो मैं आपको बता दूं, हर एक कॉलेज में हर एक डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग टीम गठित किया जाता है। अब रही बात, ऐसा नहीं है कि अगर आज आपके यहाँ गया आपके कॉलेज में तो कल दूसरे कॉलेज में जाएगा, तो ज़रूरी नहीं है कि पहले पहले आपके ही कॉलेज में आ जाए। आमतौर पे समझ जाइए कि फिजिकल कमेटी की टीम जो है हर एक डिस्ट्रिक्ट से गठित कर दी गई है और हर प्रत्येक इंस्टीट्यूट प्रत्येक कॉलेज भेजी जा रही है और सब जगह जा जा के एक एक करके सब आवेदन को देखा जा रहा है और उसका जो है वेरीफाई किया जा रहा है। अगर आपका आवेदन सब कुछ सही पाया जाएगा, जैसा यहाँ पे अप्रूव देखने को मिल रहा है वैसा ही अप्रूव आपका भी आवेदन हो जाएगा और वहाँ से ये चले आएगा इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट मेकर के पास। लेकिन याद रहे, फिजिकल कमेटी की टीम जब आपके कॉलेज आपके इंस्टीट्यूट में आकर विजिट करती है तो सबसे पहले आपके द्वारा जमा किया गया हार्ड कॉपी को देखती है, साथ में जो भी आपने उस हार्ड कॉपी को जमा किया, वो जो आपने हार्ड कॉपी के साथ साथ जो आपने सॉफ्ट कॉपी को अपलोड किया है इस पोर्टल पे, उस दोनों को मिलाती है। उस दोनों को मिलाने के बाद आपके कॉलेज के रजिस्टर को देखा जाता है कि आप जो कोर्स के लिए अप्लाई किए हैं उस कोर्स में आपका एनरोल है कि नहीं, यानी कि उसमें आपका एडमिशन है या फिर नहीं है, आप रेगुलर बेसिस पे क्लास कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, जो आपका फी स्ट्रक्चर बना है उस पर सील मोहर आपके कॉलेज का लगा है या फिर नहीं लगा है। बहुत सारी चीज़ों को इसी तरह का चीज़ों को देखा जाता है। याद रहे जब भी फॉर्म को भरें तो याद रहे अपना फी स्ट्रक्चर और बोनाफाइड को बिल्कुल सही सलामत भरिए, क्योंकि थोड़ा सा भी मिस्टेक होगा तो फिजिकल कमेटी की टीम आपको बख्शेगी नहीं। और अगर आपको फिजिकल कमेटी की टीम बकस देती है, यहाँ तक अगर आपका डिफेक्टिव होता है तो बहुत अच्छी बात है, इसके बाद अगर डिफेक्टिव होता है तो थोड़ा बहुत दिक्कत आता है। तो याद रहे कोशिश कीजिए जब भी अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट या फाइनलाइज कीजिए तो आपका कोशिश यही होना चाहिए कि आप जो भी एप्लीकेशन जो भी दस्तावेज को अपलोड करें उसको क्लियरली सब फ्रेश में अपलोड करें और जो एकेडमिक ईयर जो भी सेशन का मांगा जा रहा है वही अपलोड करें। हालांकि ये बात मैं इसी कारण बता रहा हूँ क्योंकि कल जो है यहाँ पे डिफेक्टिव जो हुआ था इस छात्र का, फिजिकल कमेटी स्टेटस। इसमें क्या था कि इन्होंने जो है अपना फी स्ट्रक्चर जो डाला अपलोड किया था वो 2023 का अपलोड कर दिया था और यहाँ पे इनका जो है मांगा जा रहा था 2022 का। तो ऐसा गलती आप ना करेंगे। हालांकि किसी भी तरह का गलती होता है तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। अभी आप जो है रेगुलर बेसिस पे चेक करना शुरू कर दीजिए अपना एप्लीकेशन स्टेटस, क्योंकि जैसे ही आपका यहाँ पे पेंडिंग के अलावा कुछ और लिखाता है, अगर अप्रूव होता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर उसके अलावा कुछ और भी यहाँ पे शो करता है, डिफेक्टिव या रिजेक्ट होता है, तो सबसे पहले अपने फॉर्म को आप सुधार कर लेंगे, तभी जाके फिर से आपका फॉर्म जो है वेरीफाई होने के लिए फिजिकल कमेटी टीम के पास चली जाएगी। तो मैंने आपको बता दिया कि फिजिकल कमेटी स्टेटस जो है अब सबका वेरीफाई जल्द होना शुरू हो जाएगा। जिन लोगों के कॉलेज तक अभी टीम नहीं पहुंची वो इंतजार कर लीजिए, क्योंकि बारी बारी से आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी कॉलेज जितने भी इंस्टीट्यूट हैं सब जगह टीम जाएगी और सबका जो है वेरीफाई वेरिफिकेशन होना है। उम्मीद करते हैं हमारा यह जानकारी, हमारा यह अपडेट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और कहीं ना कहीं आप इस जानकारी की मदद से ये जान गए होंगे कि आपका फिजिकल कमेटी जो है टीम अब हर कॉलेज हर इंस्टीट्यूट में विजिट कर रही है। अगर आपके कॉलेज तक नहीं पहुंची तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, जल्द से जल्द आपके टीम, फिजिकल कमेटी की टीम आपके कॉलेज आपके इंस्टीट्यूट पहुँच जाएगी। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए बने रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।